हलो फ्रेंड वेल्कम टू माइट ट्रागिनी यह चैनल दोस्तों आज के इस वीडियो में आप लोग को बताऊंगा कि आपके मोबाइल के अंदर कोई भी सर्टिंग खराब हो जाती है कोई भी सर्टिंग खराब हो जाती है तो आपको सिर्फ एक क्लिक में कैसे ठीक करना है अ और भी कोई उसके इलावे कोई सेटिंग में प्रॉब्लम हो रहा है कुछ भी मतलब अगर आपको करने में दिक्कत हो रहा है तो आपको कैसे ठीक करना ज्यादा मतलब आपके पास जानकारी नहीं है कि कौन सी सेटिंग के लिए क्या करें कहां पे जाए ना जाए तो सिर्फ आप अपने मोबाइल के सेटिंग में चले जाए यहां पर मोबाइल के सेटिंग में जाने के बाद आपको सीधा जाना है यहां पर अदिशनल सेटिंग में और सबसे नीचे जाएंगे तो बैक अप रिसेट का सेटिंग आता है बैक रिसेट में जाएंगे तो सबसे नीचे इरेज ऑल डाटा फेक्चर इस पर किलिक करना है लेकिन आपको आल फेक्चर नहीं करना है ठीक है यहां पर आपको क्या करना है रिसेट नेटवर्क सेटिंग है नमबर दो पर रिसेट सिस्टम सेटिंग है और इरेज डाउनलोड एंड एप्स आपको क्या करना है दो ही सेटिंग अगर आपके पास नेटवर्क से रिलेटर कोई प्रॉब्लम है तो रिसेट नेटवर्क सेटिंग पर क्लिक करेंगे और यह से आपके मोबाइल में नेटवर्क से रिलेटेड कोई भी खराबी होगा तो वो खुद बाख़ोद यहां पर ठीक हो जाएगा ठीक है अगर सिस्टम सेटिंग कोई और सेटिंग में प्रोब्लम दिख रहा है कुछ अप्लिकेशन काम नहीं कर रहा है या कोई दिक्कत आ रही ह तो सीधा जाएं रिसेट सेटिंग में और यहां पर बासवर्ट मैंने डाल रहा है अपने मोबाइल में तो वह मांग रहा है यहां पर रिसेट सिस्टम सेटिंग और इस पर जैसे क्लिक करेंगे तो आपके मोबाइल में कोई भी सेटिंग कहीं से भी खराब होगा तो वह क् उसपर क्लिक करेंगे नीचे वाला पूरा डिलीट ऐसे याहां पर बैक अपर रिचेत सबसे नीचे, यह जो है इरेज Allड़ डाटा ग्ला टो यह शब पर आप क्लिक करेंगे तो पूरा डाटा इसको क्लिक करेंगे तो reset मरिए ठीक है रेज नहीं करिए अगर रेज कर देते हैं तो यह आपका पूरा delete हो जाएगा तो delete नहीं करना आपको यह दोनों setting में से कोई एक किलिक करिए आपका जो है यहाँ पर problem solve हो जाएगा ज्यादा आपको setting ढूरने का जरूरत नहीं है ठीक है बहुत easy और आसान त